वेलकम्टू मैं चानल गाईज आज हम बना रहे हैं नेणूए का सब्सुटू को काटकर और इसके चिलके को हम इस तरह से छील लेंगे तो यहां फटाफट हमने सारी निन्वा को छील लिया है इसे धोकर और फिर हम इसे इस तरह से कर लेंगे आप अपने हिसाब से कर सकते हैं लंबा में भी गोल में भी जैसे यहां आरा निनुव कट चुका है अब चली बनाना शुरू करेंगे यहां लेंगे सरसो का तेल तीन चम्मट जीरा डाल देंगे और दो तेज़पता डाल देंगे इसे हलका सा ब्राउन होने दोब किया हुव बड़े शायज का टमाटर और इसे भी हमें दो तीन में तक भून लेना है काली मिच पाउडर करब मसाला पाउडर और अधरग लवसुक्त काफॉच पेस्ट इसै क little happens मिला कर आधा चमचली पॉडर डाल देंगे अब जो है यहां हम सारे मसाले प्यास ट्रमाडर को अच्छे से भून लेंगे मीडियम फ्लेम पे यहां जो है हम 2-3 मिनिट तक इसे भून चुके हैं और यह देखे मसाला प्यास हमारा पक चुका है अब यहां हम डाल देंगे चौप किया हुआ निनुवा इस बहुत ही सिंपल बहुत टेस्टी लगता है यह सबजी आप इसे बनाईएगा जरूर अब इसे हमें चला लेना है और मीडियम फ्लेम पे ढख ढख के इसे हमें पकाना है इसमें हमें पानी नहीं डालना है इसमें खुद जो है पानी वो निनुवा छोड़ता है तो इसी हिसाब से ढख के हम पकाएंगे गाईज अगर मेरे चैनल पे नए है तो प्लीज वीडियो को लाइक सेयर करेंगे तो है ना गाइस कितना जल्दी जटपट बनने वाला सब्जी आप इसे पूरी पराथे चावल किसी भी के साथ गाईए तो गाईज इस तरह से आप बनाईएगा और कॉमेंट में बगताईएगा कि कैसा लगा आपको निनुवा का सब्जी हमारे स्टाइल में चलि